मस्तिष्क पर तिलक लगाने के सात फायदे। किसी के माथे पर तिलक लगा देखकर मन में यह सवाल उठना स्वाभाविक है कि आखिर टीका लगाने के फायदे क्या हैं। आमतौर पर चंदन, कुमकुम, मट्टी, हल्दी, भस्म आदि का तिलक लगाने का विधान है। अगर कोई तिलक लगाने का लाभ तो लेना चाहता है पर दूसरों को यह दिखाना नहीं चाहता, तो शास्त्रों में इसका भी उपाय बताया गया है। ऐसी स्थिति में आप जल का तिलक लगा सकते हैं।
तिलक लगाने का पहला फ़ायदा, तिलक करने से व्यक्तित्व प्रभावशाली हो जाता है। दूसरा, ललाट पर नियमित रूप से तिलक लगाने से मस्तिष्क में तरावट आती है, लोग शांति सुकून अनुभव करते हैं। यह कई तरह की मानसिक बीमारियों से बचाता है। तीसरा, कुछ व्यक्ति उदास मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं होते, जिससे उदासी दूर होती है और मन में उत्साह जगाता है। यह उत्साह लोगों को अच्छे कामों में लगाता है। फोर्थ, इससे सिर दर्द की समस्या में कमी बहुत कम हो जाती है। जिसको बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है, तिलक लगाने से सिर दर्द की समस्या भी बहुत कम हो जाती है। पांचवा है, हल्दी से युक्त तिलक लगाने से त्वचा शुद्ध होती है और हल्दी में एंटीबायोटिक त्वचा हो तत्व होता है जो रोग से मुक्त करता है। छठा, धार्मिक मान्यता के अनुसार चंदन का तिलक लगाने से मनुष्य के पापों का नाश होता है। लोग कई तरह से संकट से बच जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक तिलक लगाने से ग्रह की शांति होती है। सातवां, माना जाता है कि चंदन का तिलक लगाने वाले के घर में अन्न से भरा रहता है और सौभाग्य में बढ़ोतरी होती है। तो तिलक लगाने के ये सारे फ़ायदे होते हैं। और तिलक लगाने से हमारे भगवान श्री नारायण बेहद खुश होते हैं, क्योंकि हमारे मस्तिष्क पे उनके चरण हमेशा रहते हैं। तो हम बहुत सारी चीज़ों से, नेगेटिव चीज़ों से बहुत बच जाते हैं। इसीलिए हम लोगों को तिलक धारण करना चाहिए। जय श्री कृष्णा, जय श्री।